जितनी भी चीजें आपकी सेहत सुधार सकती हैं, उनमें से एक चीज इस सूची में सबसे ऊपर है, लेकिन मैंने हाल में महसूस किया कि मैंने इस खास विषय पर कोई वीडियो नहीं किया है और ये विषय आपकी आंतों के माइक्रोब्स की प्रजातियों पर आधारित है। हम ये भी बात करेंगे कि हम माइक्रोबायोम की विविधता को कैसे बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले विविधता की बात करते हैं। ये आपकी आंतों में मौजूद विभिन्न प्रकार के माइक्रोब्स की प्रजातियों की बात करता है। यहाँ हम आपकी आंतों में मौजूद माइक्रोब्स की कुल संख्या की भी बात करते हैं। आदर्श रूप से आपको एक ऐसा माइक्रोबायोम चाहिए जिसमें विभिन्न प्रजातियों के माइक्रोब्स मौजूद हों। आप जानते होंगे और ये हमें समझाया भी जाता है कि सेहत का मतलब स्वच्छता होता है, यानी कि कीटाणु मुक्त जीवन, लेकिन वास्तविकता में ये बात सही नहीं है। अपने शरीर के अंदर आपको बहुत सारे कीटाणु चाहिए होते हैं और ये सभी फ्रेंडली भी होने चाहिए। अगर आपके शरीर में अच्छे माइक्रोब्स मौजूद नहीं होंगे तो आपके शरीर पर दुश्मन पैथोजन्स आक्रमण कर सकते हैं, जैसे कि सैल्मोनेला, एच पाइलोरी, सी डिफ और ई कोलाई। ये माइक्रोब्स आपके शरीर के अंदर एक स्वस्थ वातावरण में रहते हैं और आपको परेशान नहीं करते जब तक कि आपके और उनके बीच का संबंध बदल नहीं जाता और वातावरण में परिवर्तन इसका कारण हो सकता है। अगर आपके शरीर में इन माइक्रोब्स का असंतुलन हो जाता है तो आपको कई समस्याएं हो सकती हैं। आपको दस्त लग सकते हैं, आंतों में सूजन आ सकती है, टॉक्सिन पैदा हो सकते हैं, मोटापा आ सकता है, आपका मेटाबॉलिज्म सुस्त पड़ जाता है, मूड खराब रहने लगता है और ये सब कुछ dysbiosis से जुड़ा हुआ है। यहाँ तक कि dysbiosis की समस्या हर एक बीमारी से जुड़ी हुई है। ये Alzheimer, Parkinson, ADHD, schizophrenia, bipolar, घबराहट और डिप्रेशन से जुड़ी हुई है। इसलिए मुझे लगता है कि ये विषय बेहद महत्वपूर्ण है। ये कैंसर से भी जुड़ा हुआ है। कैंसर में भी आपके शरीर में dysbiosis की समस्या देखने को मिलती है। इसलिए आपकी आंतों में इन माइक्रोब्स की विभिन्न प्रजातियों का होना बेहद जरूरी है, क्योंकि ये विटामिन्स बनाते हैं, प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत करते हैं, शरीर की सूजन कम करते हैं, कोलन के सेल्स को भोजन देते हैं, एमिनो एसिड्स और न्यूरोट्रांसमीटर्स बनाने में मदद करते हैं। ये दूसरे प्रोटीन्स भी बनाते हैं जिनसे आपको ऊर्जा मिलती है, स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां कम हो जाती हैं। आपको ये भी समझना होगा कि आपकी आंतों में निन्यानवे प्रतिशत माइक्रोब्स बैक्टीरिया होते हैं और बाकी बचे एक प्रतिशत में friendly fungus, friendly yeast, friendly mould और दूसरे माइक्रोब्स आते हैं, यानी कि आंतों में सारा बैक्टीरिया ही नहीं होता। अगर हम बैक्टीरिया को देखें तो बैक्टीरिया दो प्रकार के होते हैं। एनारोब बैक्टीरिया ऑक्सीजन के बिना जीवित रह सकता है, दूसरे बैक्टीरिया को ऑब्लिगेट कहते हैं। ये ऐसे माइक्रोब होते हैं जो ऑक्सीजन के संपर्क में आने से मर जाते हैं। ये ऑक्सीजन के बिना जीवित रहते हैं।
फिर एक दूसरे तरह के एनोरोबिक बैक्टीरिया भी होते हैं जिन्हें फैकल्टेटिव कहते हैं। ये एक ऐसा एनोरोबिक बैक्टीरिया है जो ऑक्सीजन के बिना और ऑक्सीजन के साथ भी जीवित रह सकता है। ये दोनों काम कर सकता है और जितनी भी रिसर्च की गई हैं उनमें ज्यादातर फैकल्टेटिव एनारोबिक माइक्रोब को स्टडी किया जाता है। ऑक्सीजन से नफरत करने वाले माइक्रोब्स को स्टडी नहीं किया जाता जो ऑक्सीजन के संपर्क में आने से मर जाते हैं। जितने भी बैक्टीरिया हैं उनमें से निन्यानवे प्रतिशत ऐसे हैं जो ऑक्सीजन से नफरत करते हैं, केवल एक प्रतिशत ऐसे हैं जो ऑक्सीजन के साथ और उसके बिना जीवित रह सकते हैं। दिलचस्प बात यह है कि ज्यादातर रिसर्च उस एक प्रतिशत पर ही की जाती है। दूसरे शब्दों में कहें तो हमें कई चीज़ों की जानकारी नहीं है क्योंकि उन माइक्रोब्स को लैब में विकसित करना मुश्किल होता है जो जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन पर निर्भर नहीं करते। ऐसी बहुत सारी चीज़ों की जानकारी हमें नहीं है, लेकिन हमें ये मालूम है कि आपके बैक्टीरिया की प्रजातियां जितनी ज्यादा होंगी आपकी सेहत उतनी ही अच्छी होगी। अगर हम न्यूट्रिएंट से भरपूर फूड्स की बात करें तो ऐसे फूड्स मिट्टी में मौजूद माइक्रोब्स की विभिन्न प्रजातियों पर निर्भर रहते हैं। अगर आपको न्यूट्रिएंट्स से भरपूर फूड्स चाहिए तो आपको सुनिश्चित करना होगा कि मिट्टी में माइक्रोब्स की विभिन्न प्रजातियां मौजूद रहें। अगर हमें अच्छी सेहत चाहिए तो हमारी आंतों में माइक्रोब्स की विभिन्न प्रजातियां मौजूद होनी चाहिए। मिट्टी में जब बहुत सारी प्रजातियों के माइक्रोब्स मौजूद रहते हैं उससे पौधे की प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत हो जाती है, उसे विटामिन्स, मिनरल्स और फाइटोन्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, उसे बीमारियों से सुरक्षा मिलती है, फिर वह पौधा ज्यादा मजबूत हो जाता है। फिर पौधे में भी अच्छी खासी मात्रा में माइक्रोब्स भर जाते हैं क्योंकि पौधों का खुद का microbiome होता है। ये सब उस पौधे को खाने वाले जानवर से भी जुड़ा हुआ है। उस जानवर की सेहत भी पौधे की सेहत पर निर्भर करती है। ये सब अगले विषय पर भी आधारित है जहां हम अपनी आंतों में माइक्रोब्स को बढ़ाने की बात करते हैं। सबसे पहले हमें उस मिट्टी में उगे पौधे या सब्जियां खानी चाहिए जिसमें अच्छी खासी मात्रा में माइक्रोब्स मौजूद हों। इसलिए सब्जी मंडी से सब्जियां और सलाद खरीदना ज्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि अगर आप किसी ग्रोसरी स्टोर से इन्हें खरीदेंगे तो आपको मालूम नहीं चलेगा कि इन्हें कहाँ उगाया गया है। वैसे सब्जियां खाते ही आपको उसके स्वाद का पता चल जाएगा क्योंकि अगर सब्जियों का स्वाद अच्छा होगा तो उनमें भरपूर मात्रा में न्यूट्रिएंट्स मौजूद होंगे और आपको तसल्ली हो जाएगी कि उन्हें अच्छे माइक्रोब्स वाली मिट्टी में उगाया गया है। आंतों की सेहत के लिए ये भी अच्छा रहेगा कि आप अलग अलग तरह की सब्जियां खाना शुरू करें। अगर सलाद की बात करें, वैसे मैं आमतौर पर एक ही तरह का लेटुस बार बार खाता रहता था। मैंने लंबे समय तक ऐसा किया है। जानकारी प्राप्त करने के बाद मैंने हाल ही में अपने सलाद में विभिन्न तरह की सब्जियों का सेवन करना शुरू किया है। मैं अब वो सब्जियां भी खाने लगा हूं जिन्हें मैंने आज तक खाया नहीं है और जब मैं ग्रोसरी स्टोर में जाता हूं मैं वहां से अलग अलग तरह की नई सब्जियां खरीदता हूं। मैं उन्हें अपने सलाद में डालता हूं, उन्हें खाता हूं और मैं आपको बताना चाहता हूं कि मुझे शरीर में बड़ा बदलाव दिखाई देता है। कसरत करने से आप aanton ke microbes को बढ़ा सकते हैं।
कसरत करने से शरीर में दबाव पड़ता है, जिससे आंतों के माइक्रोब्स की प्रजातियां बढ़ने लगती हैं। अच्छी नींद और इंटरमिटेंट फास्टिंग से भी आप ऐसा कर सकते हैं। ऐसा करने से शरीर पर एक पॉजिटिव स्ट्रेस पड़ता है, जिससे आपकी आंतों के माइक्रोब्स की संख्या बढ़ने लगती है। लेकिन अगर आप दिन भर स्नैक्स खाते रहेंगे तो आपकी आंतों के माइक्रोब्स सुस्त होने लगेंगे। अगर मैं अपने खेत के जानवरों को स्नैक्स जैसी चीजें खिलाने लगूंगा तो उनका वजन बढ़ जाएगा, वे सुस्त होने लगेंगे, वे कुछ ज्यादा नहीं कर पाएंगे। उदाहरण के लिए मैं अपने खेत के पिग्स को इंटरमिटेंट फास्टिंग करवाता हूँ। उन्हें रोजाना एक बार खाना मिलता है। मेरे मुर्गे और मुर्गियां 18 घंटे फास्टिंग करते हैं। खाने के लिए उनके पास 6 घंटों का समय होता है। मैं उन्हें रोजाना 2 बार खाना देता हूँ ताकि वे 18 घंटे फास्टिंग करें। मैं अपने कुत्तों के साथ भी ऐसा ही करता हूँ। मैं अपने कुत्तों को बहुत ज्यादा स्नैक्स नहीं देता क्योंकि उससे उनका फास्ट टूट सकता है। आंतों के माइक्रोब्स को बढ़ाने के लिए आप ज्यादा मात्रा में फिनॉल का सेवन कर सकते हैं। फिनॉल क्या होते हैं? ये फाइटोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे कि विभिन्न पौधों, नींबू, बेरीज और ऐसी ही अन्य चीजों में मौजूद फ्लेवोनोइड्स। विभिन्न हर्ब्स में मौजूद टैनिन्स को भी फिनॉल्स कहते हैं। विभिन्न चायों में ये मौजूद होते हैं। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन भी एक फिनॉल है। फिनॉल्स की बात करें तो आपको बहुत सारे अलग अलग प्रकार के फिनॉल्स मिल जाएंगे। अगर आप अलग अलग प्रकार की सब्जियां, बेरीज और दूसरे पौधे खाएंगे तो आपको बहुत ज्यादा फिनॉल्स मिल जाएंगे और इनसे आपकी आंतों में मौजूद विभिन्न प्रकार के माइक्रोब्स की संख्या बढ़ने लगेगी। अगर आप माइक्रोब्स की प्रजातियां बढ़ाना चाहते हैं तो आपको स्प्राउट्स या माइक्रोग्रीन्स खाने चाहिए जिन्हें मिट्टी में उगाया गया हो। वैसे स्प्राउट्स को मिट्टी में नहीं उगाया जाता, लेकिन जब आप माइक्रोग्रीन्स खाते हैं ध्यान दें कि उन्हें नारियल के बुरादे में ना उगाया गया हो। मैं असली मिट्टी में इन्हें उगाए जाने की बात कर रहा हूँ। इनकी तलाश करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, लेकिन आप खुद से भी इन्हें उगा सकते हैं। इन माइक्रोग्रीन्स में भरपूर मात्रा में फ्रेंडली माइक्रोब्स मौजूद होते हैं। इनमें फाइटोन्यूट्रिएंट्स भी होते हैं, बहुत सारे पॉलीफिनॉल और फाइबर होते हैं जिन्हें आपके माइक्रोब्स बहुत पसंद करते हैं। इसलिए माइक्रोग्रीन्स खाकर आप अपनी आंतों की सेहत में बहुत बड़ा सुधार करते हैं। अच्छी बात यह है कि आपको इनकी बहुत ज्यादा मात्रा में जरूरत नहीं पड़ती। आपको इनकी बहुत कम मात्रा में जरूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि इनमें भरपूर फाइटोन्यूट्रिएंट्स भरे होते हैं। अब प्रोबायोटिक फूड्स की बात करते हैं, जैसे कि कीफर, साउरक्राउट। ये बहुत जरूरी होते हैं। इनमें माइक्रोब्स की विभिन्न प्रजातियां मौजूद होती हैं। साउरक्राउट, किमची और कीफर में आपको माइक्रोब्स की बहुत सारी प्रजातियां देखने को मिल जाएंगी। जब आप इस तरह के फूड्स खाते हैं जिनमें ऐसे माइक्रोब्स मौजूद होते हैं, उससे बहुत ज्यादा फायदा मिल जाएगा। उदाहरण के लिए लैक्टोबैसिलस माइक्रोब की बात करते हैं।
कुछ एक प्रकार के लैक्टोबैसिलस माइक्रोब्स डोपामिन बनाने में आपकी मदद करते हैं, जो कुछ बीमारियों की रोकथाम में आपकी मदद कर सकता है, जैसे कि एडीएचडी, डिप्रेशन, घबराहट और इसी तरह की कई अन्य बीमारियां। कच्ची सब्जियां खाना आपके लिए बेहतर रहेगा। यदि आप सब्जियां बहुत ज्यादा पका देते हैं और फिर उन्हें खाते हैं तो कच्चा खाने की तुलना में उन्हें पकाकर खाने से आपके माइक्रोबायोम को मदद नहीं मिलेगी। मुझे लगता है कि कच्ची, पकी हुई और उबली हुई सब्जियों का संतुलन बहुत अच्छा रहेगा। अब विपरीत चीज़ों की बात करना भी जरूरी है। क्या चीज़ें माइक्रोबायोम को कम कर सकती हैं? नंबर एक है ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक दवाएं। ये हानिकारक दवाएं हैं। जब भी आप कोई एंटीबायोटिक लेते हैं तो आपको उसे लेते समय एक प्रोबायोटिक भी लेनी चाहिए या आपको उसके साथ प्रोबायोटिक फूड्स खाना शुरू करना चाहिए। ऐसा करना बेहद ज़रूरी है। कुछ दूसरी चीज़ें भी हैं जो एंटीबायोटिक होती हैं जिनकी शायद आपको जानकारी नहीं होगी, जैसे कि ग्लाइफोसेट जो जीएमओ फूड्स में मौजूद रहता है क्योंकि मिट्टी में ग्लाइफोसेट को छिड़का जाता है। ग्लाइफोसेट को एंटीबायोटिक का दर्जा दिया गया है और दुर्भाग्यवश ये रसायन बहुत सारे फूड्स में घुस जाता है। ये लगभग सभी चीजों में मौजूद रहता है, जिसका मतलब ये हुआ कि हमें अपनी आंतों के विकास पर सक्रिय होकर काम करना चाहिए। जिन जानवरों को एक या दो या तीन तरह के फूड्स ही दिए जाते हैं, उन्हें केवल अनाज या घास दी जाती है, तो उनके शरीर के माइक्रोब्स की संख्या कम होने लगती है, उनकी आंतों में माइक्रोब्स की प्रजातियां कम होने लगती हैं क्योंकि जानवरों को अलग अलग तरह के पौधे खाने से विभिन्न प्रकार के माइक्रोब्स मिल सकते हैं। इसीलिए जब मैंने एक स्टडी के लिए अपने फार्म का मीट भेजा, शायद आपने वो वीडियो देखा होगा, लेकिन अगर नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक नीचे डाल दूंगा। मेरे खेतों और मैदानों में कई तरह की घासों के साथ ही कई तरह के पौधे भी हैं। वहां पर जानवरों के खाने के लिए 40 से 50 विभिन्न तरह के पौधे हैं। जानवर इन्हें खाते हैं, उन्हें मेरे खेतों में बहुत सारी चीजें खाने को मिल जाती हैं। मैंने स्टडी के लिए अपने फार्म का मीट भेजा, उस मीट की देश के दूसरे फार्म्स के साथ तुलना की गई। अगर हम सेहत की बात करें तो दूसरे फार्म्स की तुलना में मेरे फार्म के मीट में तीन गुना ज्यादा फाइटोन्यूट्रिएंट्स मौजूद थे। आपने सही सुना, जानवरों के मीट में भी प्लांट बेस्ड केमिकल होते हैं। आपको मीट खाने पर भी एंटीऑक्सीडेंट मिल सकते हैं। आपको केवल ये सुनिश्चित करना है कि जानवर स्वस्थ होना चाहिए। मानसिक तनाव, आर्टिफिशियल स्वीटन्स, सूजन के कारण आंतों में माइक्रोब्स कम हो जाते हैं। फैटी लिवर या लिवर की किसी भी समस्या के कारण आंतों के माइक्रोब कम हो सकते हैं क्योंकि लिवर बाइल बनाता है और अगर बाइल की मात्रा कम है तो हमारे माइक्रोब्स असंतुलित होने लगते हैं और हमें dysbiosis का सामना करना पड़ता है। आपके माइक्रोब्स भी बाइल बनाते हैं, लेकिन बाइल कुछ माइक्रोब्स के अनुपात को भी नियंत्रित करता है। इसलिए माइक्रोब्स को बढ़ाने के लिए हमारा लिवर स्वस्थ होना चाहिए। कीटाणुमुक्त किए गए फूड्स, पाश्चराइज फूड्स, रेडिएटेड, बहुत ज्यादा प्रोसेस किए गए फूड्स आपके पेट के लिए हानिकारक होते हैं।
मैं बता चुका हूं कि आपको अलग अलग तरीके के फूड्स खाने चाहिए। अगली बार जब भी आप ग्रोसरी स्टोर पर जाएं तो अलग अलग तरह की सब्जियां खरीदें और अपने सलाद में नई चीजें जोड़ें और नई चीजें खाएं। अगर आप गर्भवती हैं या आपका बच्चा होने वाला है तो बच्चा होने के बाद आपको उसे स्तनपान कराना चाहिए, क्योंकि अगर आप शिशु को स्तनपान नहीं कराएंगे तो आप शिशु में माइक्रोब्स और खीस या कोलोस्ट्रम संचारित नहीं कर पाएंगे और उससे शिशु को आगे चलकर समस्या हो सकती है, उनका माइक्रोबायोम और उसकी प्रजातियां विकसित नहीं हो पाएंगी। ऐसा ही कुछ सी सेक्शन में भी होता है। अगर डिलीवरी नॉर्मल है तो माइक्रोब्स अच्छी तरह से विकसित हो पाते हैं। इस वीडियो के जरिए मैं माइक्रोब्स की प्रजातियों पर रोशनी डालना चाहता था क्योंकि मुझे लगता है कि ये बेहद महत्वपूर्ण चीज है। अगर आपने पाचन पर बनाया गया मेरा वीडियो नहीं देखा है, ये बड़ा दिलचस्प है, मैं उसे यहाँ डाल रहा हूँ, आप उसे देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।